पिछले दिनों जब चावल, दूध, दही पर जीएसटी की दरें बढ़ाई गई, तब पूरी जनता में खलबली मच गई। लेकिन क्या आपको पता है आपकी जेब पर एक और चीज़ का बोझ बढ़ गया है। एक और ऐसी चीज़ है जिसके लिए अब आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ रहा है। लेकिन अजीब बात यह है कि जितना दुख आपको आटे पनीर के रेट बढ़ने का हो रहा है, उतना दुख आपको इस दूसरी चीज़ के बढ़ने का नहीं हो रहा। नमस्कार, स्वागत है आपका Sky News Global में। मैं हूं आपके साथ यास्मिन। मोबाइल recharge करने से लेकर बिजली का बिल भरने के लिए आप ऑनलाइन पेमेंट प्रेफर करते हैं। भुगतान और ऑनलाइन ऑर्डर जैसी सुविधाओं के लिए कई लोग digital payment app Paytm का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हाल ही में Paytm app से मोबाइल recharge करना महंगा हो गया है। दरअसल digital payment company Paytm UPI, credit card और wallet से भी recharge करने पर कुछ यूजर्स से एक से छः रुपये तक की processing fee यानी प्लेटफॉर्म शुल्क ले रहा है। आइए सबसे पहले जानते हैं ये प्लेटफॉर्म शुल्क है क्या। पेमेंट मोड की परवाह किए बिना recharge या बिल भुगतान के लिए आप जिस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं उसके लिए आपको एक चार्ज देना पड़ता है। आसान शब्दों में कहें तो प्लेटफॉर्म शुल्क एक मामूली शुल्क है जिसमें जीएसटी भी शामिल होता है। पहले कई digital payment app ये प्लेटफॉर्म शुल्क नहीं लेते थे, लेकिन अब कुछ ऐप ये शुल्क लेने लग गए हैं। Paytm के नए अपडेट के तहत यूजर्स अगर मोबाइल recharge करेंगे तो उन्हें एक रुपये से छः रुपये तक के बीच में एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म चार्ज देना पड़ेगा। हालांकि आपसे कितना प्लेटफॉर्म चार्ज लिया जाएगा इसका एक्चुअल अमाउंट आपके recharge की राशि पर डिपेंड करता है। उदाहरण के तौर पर अगर आप दो सौ उनचालीस रुपये का recharge करते हैं तो आपके अकाउंट या wallet से एक रुपये एक्स्ट्रा यानी दो सौ चालीस रुपये कटेंगे। इस सर्विस चार्ज को हर तरह के पेमेंट मोड पर लागू किया जाएगा। यहाँ तक कि अगर आप UPI से भी पेमेंट करेंगे तब भी आपका ये चार्ज कटेगा। वहीं दूसरी ओर गौर करने वाली बात यह है कि साल 2019 में Paytm ने कहा था कि recharge या किसी तरह की पेमेंट पर वह ग्राहकों से एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेगा और अब 2022 में वह ग्राहकों से चार्ज वसूल रहा है। आपको बता दें कि सिर्फ Paytm ही सर्विस चार्ज नहीं लेता। जहां Paytm mobile recharge पर एक रुपये सर्विस चार्ज लेता है तो वहीं PhonePe दो रुपये सर्विस चार्ज ले रहा है। यानी अगर आपको दो सौ उनचालीस रुपये का मोबाइल recharge करना है तो PhonePe पर आपको दो सौ इकतालीस रुपये देने पड़ेंगे। लेकिन अभी भी कई ऐसे ऑनलाइन पेमेंट ऐप है जहां पर आपको सर्विस चार्ज नहीं देना पड़ेगा। ऐसे ऐप के नाम हैं amazon pay, google pay, भीम। इन ऐप्स का इस्तेमाल करके आप बिना सर्विस चार्ज दिए अपना मोबाइल recharge, बिल पेमेंट आदि कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Sky News Global.